किचन बढ़िया लगी मेरे को इसकी।
हाँ किचन बहुत बढ़िया, काफी बढ़िया स्पेस है किचन का तो।
हम्म चल चलो।
ए डब्ल्यू एस से डबल है।
हाँ। हाँ उससे तो डबल हो गया ना, पूरे पचास स्क्वायर साठ गज के आसपास की जगह में बना होगा ये।
जी हाँ।
आज हम आए हैं G-7 और G-8 के सेक्टर में आपको घुमाने। ये पूरा सेक्टर EWS और LIG फ्लैटों का है। सारे ही बाउंड्री वॉल के अंदर बने हैं, चौड़ी चौड़ी सड़कें हैं। ये जितनी सड़कें आप देख रहे हैं ये अभी कुछ टाइम पहले ही बनी हैं और काफ़ी अच्छा सेक्टर है। हर सेक्टर में, हर पॉकेट में कम से कम पाँच से छः हज़ार फ्लैट हैं। तो इसका मतलब है यहाँ पर अगर आप फ्लैट ख़रीदते हो ग्राउंड या फर्स्ट फ्लोर, तो आपका यहाँ पर रोज़गार भी चल सकता है। किसी भी चीज़ की यहाँ दुकान खोल सकते हैं, जनरल स्टोर, पार्लर, कॉस्मेटिक, कुछ भी खोलोगे, ट्यूशन सेंटर, तो आपको काफ़ी सारे कस्टमर आपको फ्लैटों में ही मिल जाएंगे। और आप यहाँ से बीस हज़ार से लेकर पचास हज़ार रुपये मंथली घर बैठे आप कमा सकते हो। चौड़ी चौड़ी सड़कें हैं, पार्क है, साथ में ही यू ई आर टू का जो हाईवे है जिसमें आपको गुरुग्राम, द्वारका और आई जी एल एयरपोर्ट का जो रास्ता है मात्र यहाँ से दो किलोमीटर की दूरी पर है। साथ में ही मात्र आधा किलोमीटर की दूरी पर ही कटरा का हाईवे है, जो कटरा का हाईवे तैयार हो रहा है, पानीपत तक हो चुका है तैयार। तो यहाँ से आप छः घंटे के अंदर आप कटरा चले जाएंगे वैष्णो देवी। ये काफ़ी अच्छी जगह है जो नरेला के सेक्टर G-7 और G-8 में पड़ते हैं। LIG और EWS flat, इसके अंदर आपको टाइल पत्थर का काम हुआ हुआ है, काफ़ी अच्छा किचन का स्पेस है, साथ में ही कम्युनिटी हॉल है, साथ सेंटर पार्क बना हुआ है, काफ़ी बड़ा पार्क है, काफ़ी और चौड़ी चौड़ी सड़कें हैं, गाड़ी वगैरह खड़ी करने की कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। और अगर आप EWS flat लेना चाहते हैं तो उसका जो बुकिंग अमाउंट है वो पचास हज़ार रुपये है। और अगर LIG आप बुकिंग कर, बुक करना चाहते हैं तो उसका जो बुकिंग अमाउंट है वो एक लाख रुपये है। अस्सी से नब्बे परसेंट के आसपास इन पे आपको लोन मिल जाता है। इनका जो EWS का जो प्राइस है वो आपका चौदह लाख रुपए है। चालीस गज के EWS फ़्लैट्स हैं। और जो LIG flats हैं, जो हाई राइज आपको ये बिल्डिंग दिखाई दे रही है, सारे ही LIG flats हैं। ये जो है पचपन गज में है और इनका जो प्राइस है वो पच्चीस लाख बीस हज़ार रुपये है और पचपन गज के हैं। नई कंस्ट्रक्शन में बने हुए ये ई डब्ल्यू एस और एल आई जी फ़्लैट्स हैं। ये सारे ही एल आई जी फ़्लैट्स हैं। अगर आप भी चाहते हैं लेना तो काफ़ी अच्छे हैं और अगर आप लेना चाहते हैं तो आकर एक बारी देखें, अपनी पसंद की लोकेशन का आप बुक कर सकते हैं, जैसे चौड़ी सड़क, पार्क फेस, बाउंड्री फेस, गेट से एंट्री करते हैं वो उस तरीके आप अपनी पसंद का कॉर्नर का जैसा आपको पसंद आता है कि आप कमर्शियल कुछ एक्टिविटी यहाँ पे करना चाहते हैं या ऑफिस खोलना चाहते हैं, कुछ भी करना चाहते हैं अपनी पसंद के हिसाब से अपने जिस तरीके अगर आप रहने के लिए ले रहे हैं तो आपको कौन सा फ्लोर अच्छा लग रहा है, ग्राउंड या फर्स्ट या ऊपर का कोई सा, तो आप अपनी पसंद का यहाँ पर फ्लैट खरीद सकते हैं। अगर आपको एक मैं सैंपल फ्लैट यहाँ पर ई डब्ल्यू एस का भी दिखाऊंगा और साथ में ही एल आई जी का भी दिखाऊंगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा। अगर आप लेना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा ऑफिस नरेला के अंदर ही पड़ता है, NARANG PROPERTY के नाम से। अगर आप बुक कराना चाहते हैं या देखना चाहते हैं तो एक बार आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हम बुक कराने में भी हेल्प करते हैं, अगर फाइनेंस वगैरह में कोई दिक्कत आती है तो उसमें भी हेल्प करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक कर दें। ये जो देख रहे हैं ये सैम्पल फ्लैट है एल आई जी फ्लैट का, जो काफ़ी बढ़िया बने हुए हैं। जैसे ही आप एंट्री करते हो ये काफ़ी बड़ा हॉल आ जाता है और साथ में ही काफ़ी बड़ी यहाँ पर किचन बनी हुई है। किचन का स्पेस भी काफ़ी बड़ा है। ये भी हॉल रूम भी काफ़ी आपको जो दिख रहा है ये one B H K L I G flats हैं जो पचपन गज में है। इसमें आपको ये एंट्री करते हैं तो ये आपका हॉल आ जाता है, लिविंग रूम आ जाता है और साथ में वो किचन है। तो किचन का स्पेस भी काफ़ी बड़ा है, देख सकते हैं आप कितनी बड़ी किचन है। देख सकते हैं आप काफ़ी बड़ी किचन है। किचन में आप फ्रिज वगैरह की भी जगह है। साथ में अगर आप इसमें कुछ काम कराना चाहते हो तब भी आपको दिक्कत नहीं होगी। काफ़ी खुला है, छत भी इसकी ऊंची है, तो आप अपने तरीके से इसमें काम करवा सकते हैं। वुडन वगैरह का जिस तरीके आप कराना चाहें आप करवा सकते हैं। और देख सकते हैं इसका स्पेस काफ़ी खुला है, काफ़ी बड़ा रूम है ये। और बाहर के नज़ारे भी यहाँ से काफ़ी अच्छे आते हैं। साथ में ये अपने लैट्रिन बाथरूम बने हुए हैं और ये आपका रूम आ जाता है जिसमें एक आपका डबल बेड आ जाता है, अलमारी आ जाती है, फिर भी आपका थोड़ा स्पेस बच जाता है। और सामने जो आप देख रहे हैं विंडोज़ के बगल में जो गेट देख रहे हैं वो बालकनी है। बालकनी के साथ भी नज़ारे काफ़ी अच्छे आते हैं, आप देख सकते हैं। बालकनी का भी स्पेस ठीक ठाक है अपना। और ये बाहर देख सकते हैं ये छोटे-छोटे पार्क भी आपके बने हुए, ग्रीनरी वगैरह। साथ में आप ये बिल्डिंग के नज़ारे देख सकते हैं। जैसे ही आप एंट्री खोलते हैं गेट तो आपको नज़ारे आते हैं इस तरीके का। अपनी लोकेशन के हिसाब से आप फ्लैट बुक कर सकते हैं, आपको ज़रूर पसंद आएंगे। आकर देखें आप एक बारी और अपनी पसंद का आप फ्लैट बुक कर सकते हैं, आपको ज़रूर अच्छे लगेंगे फ्लैट। आकर देखें, बहुत ही अच्छा सेक्टर है। जी जी टू भी अच्छा है। जी टू में इनका प्राइस थोड़ा कम है। जी टू में इक्कीस लाख का एल आई जी है और ई डब्ल्यू एस साढ़े ग्यारह लाख रुपए का है।
और यहाँ पर वही फ्लैट, बस इनके कलर अलग हैं, इन फ्लैटों के उनके कलर अलग है, मगर अंदर से जो नक्शा वगैरह वो बिल्कुल सेम है। यहाँ पर जो है आपका LIG फ्लैट पच्चीस लाख बीस हज़ार का है और EWS जो है अपना चौदह लाख रुपए का है। और ए और जी, ये G-7, G-8 में, जी टू में आपका इक्कीस लाख रुपए का LIG है और साढ़े ग्यारह का EWS। अगर आप इधर का भी देखना चाहते हैं तो इधर का भी देख सकते हैं, उधर का भी देखना चाहते हैं तो उधर का भी देखते हैं सकते हैं। दोनों ही आसपास ही सेक्टर पड़ते हैं, ज़्यादा अंतर नहीं है, सिर्फ दो किलोमीटर के डिस्टेंस पे दोनों जगह पड़ती है। आप आकर देख सकते हैं, हमसे संपर्क कर सकते हैं। अभी हम आपको दिखाएंगे सैंपल फ्लैट EWS flat का, वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलना, उन तक पहुंचा देना कि ये जो बुकिंग चल रही है तीस जून तक चल रही है। तीस जून से पहले आपको आना है, विजिट करनी है, फ्लैट देखना है और पसंद करना है और बुक करना है। अगर आपको पसंद आता है और अगर आप चाहते हैं कि अपनी फैमिली को भी दिखाना चाहते हो तो साथ ही लेके आएँ, क्योंकि अपनी पसंद के बुक हो ही जा रहे हैं। आप अपनी पसंद का यहाँ फ्लैट देखकर बुक कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ EWS फ्लैट जो सेक्टर G-7 G-8 में पड़ते हैं। ये जो पड़ते हैं सेक्टर G-7 और G-8 में, जिनमें बुकिंग चल रही है, पॉकेट ग्यारह के अंदर चल रही है DDA EWS flats जो अभी आप देख रहे हैं, ये भी काफ़ी सही बने हुए हैं, काफ़ी अच्छा स्पेस है, साढ़े चौंतीस मीटर में है, चालीस गज में। जैसी एंट्री करते हैं तो आठ बाई बारह का ये लिविंग रूम आ जाता है। सामने लैट्रिन बाथरूम बने हुए हैं, साथ में किचन है और साथ में ही आपके जो है अपना सात बाई दस का रूम आ जाता है। ये जो आप देख रहे हैं सामने लैट्रिन बाथरूम है, वो आपका सात बाई दस का रूम है, देख सकते हैं आप। एक छोटी फैमिली के लिए अच्छे फ्लैट है। इनमें आपका थोड़ा सा कवरिंग स्पेस भी है, जो आप अगर कवर करना चाहे एक छोटी दुकान की जगह निकल आती है, आपका रूम भी बड़ा हो जाता है। ये रूम आपका और बड़ा हो जाएगा, सात बाई पंद्रह के आसपास खींच सकता है, पाँच फुट और बड़ा हो सकता है अगर करना चाहें तो आप, नहीं तो आप एक छोटी दुकान उसमें बना सकते हैं। क्योंकि बालकनी में स्पेस है, उसमें कवरिंग कर लेते हैं लोग। DDA में थोड़ा बहुत वो एरिया भी हमारे इंक्लूड पेपर में आता है, तो वो हमारा ही एरिया है, तो उसको हम ये नहीं कि हम एक्स्ट्रा कवर कर रहे हैं। तो ये किचन है, देख सकते हैं किचन, और ये देख सकते हैं पीछे भी आपका जगह है, पीछे और आगे दोनों तरफ आपको छोटे-छोटे पार्क दे रखे हैं। तो अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को शेयर कर दे, जिन्हें अपने किराए की ज़िंदगी से आज़ाद होकर अपने सपनों का घर लेना है और बजट कम है और चाहते हैं आठ दस हज़ार पे EMI पे या दस बारह हज़ार रुपये ई एम आई पर अगर उसको अपना घर मिलता है और किराए की ज़िंदगी से आपको आज़ादी मिलती है और एक अच्छी सोसाइटी अपार्टमेंट बाउंड्री वॉल के अंदर जहाँ सारी सुविधाएं हैं, एक अच्छा माहौल बच्चों का बनेगा, साथ में अंदर पार्क वगैरह सब कुछ होएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, उन तक पहुंचा दें जो दिल्ली के अंदर रहते हैं, दिल्ली के बाहर रहते हैं, उनका एक सपना है अपने घर खरीदने का, तो उनके लिए काफ़ी अच्छे हो सकते हैं। ऐसी वीडियो को प्यार देते रहें, लाइक करते रहें, शेयर करते रहें। मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों, आप सबका दिन शुभ हो।